तेज़ धूप आपके आँखों का दुश्मन है। धूप से आँखों में कई प्रकार की बीमारियाँ हो सकती हैं। सूर्य का प्रकाश जितना हमारे शरीर के लिए लाभदायक है, उतना ही सूर्य का तेज प्रकाश हमारे आँखों के लिए हानिकारक भी है। गर्मी के मौसम में सूर्य का प्रकाश बहुत सख्त और तेज होता है। यदि यह सूर्य का प्रकाश सीधा आपकी आँखों में पड़ता है तो कई प्रकार की बीमारियाँ पैदा कर सकता है। सूर्य के प्रकाश के कारण आपके आँखों के चारों तरफ की त्वचा काली पड़ सकती है, जिसको डार्क सर्कल भी बोल सकते हैं। सूर्य के तेज प्रकाश के कारण आपकी आंखों में एलर्जी हो सकती है, जिससे आपकी आंखों में लालिमा, खुजली और पानी बहने की शिकायत हो सकती है। सूर्य के प्रकाश में रहने की यदि समय सीमा अधिक है तो कुछ दिनों के बाद एलर्जी के कारण हमारे आंखों में नखूना भी हो सकता है। सूर्य के तेज प्रकाश में पराबैंगनी किरणें होती हैं, जो हमारे आँख के अंदर जाकर के प्राकृतिक लेंस को ठोस और अपारदर्शी बना सकती हैं। इस स्थिति को मोतियाबिंद कहते हैं। सूर्य की तेज पराबैंगनी किरणें यदि हमारे आँख में सीधे प्रवेश करके आँख के पर्दे से टकराती हैं तो पर्दे में कई प्रकार की बीमारियां पैदा कर सकती हैं, जैसे macular oedema, macular scarring, macular degeneration और रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा पर्दे की बीमारियों में मुख्य हैं। जब भी आपको लगे कि आपके आँख में तेज सूर्य का प्रकाश लग गया है तो इसके बाद अपनी आँखों को दो से तीन बार ठंडे बर्फ से आँख की सिकाई करना चाहिए और आँखों में पानी की ठंडी पट्टी रख करके आँख को बंद कर लेना चाहिए। कम से कम दो से तीन घंटे आराम करना चाहिए। आप जब जान गए हैं कि सूर्य के तेज प्रकाश से हमारे आँखों को इतना नुकसान पहुंचता है तो सूर्य के प्रकाश से अपने आँखों की सुरक्षा के लिए आपको वादा भी करना चाहिए। आप जब भी सूर्य के तेज प्रकाश में जाएं तो अपने सिर में कैप, आंखों में काला चश्मा और यदि आप स्कूटी या बाइक चलाते हैं तो सिर में हेलमेट का उपयोग जरूर करना चाहिए। यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों को शेयर करें। बहुत बहुत सा धन्यवाद।